देश के हर छोटे बड़े दुकानदार, स्टोर मालिक को बिग ब्लिस देता है खुशियों के वो पल जिनका हक है आपको। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Market Times TV. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। बड़ी खबर का रुख करते हैं। ग्वार की कीमतों में काफी समय से एक सीमित दायरे में कारोबार चल रहा है। फंडामेंटल्स मजबूत होने के बावजूद भी ग्वार की कीमत उठ नहीं पा रही है। रूस यूक्रेन के युद्ध के चलते कच्चे तेल में आई तेजी से बावजूद ग्वार की कीमतों में कुछ समय के लिए सीमित दायरा रहा। दरअसल रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध की स्थिति के कारण वहां कच्चे तेल की ड्रिलिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले guar gum की डिमांड घटी थी, जिसके ग्वार की कीमतों में गिरावट आई थी, जबकि कच्चा तेल चौदह साल के हाई रिकॉर्ड पर पहुंच गया था। ग्वार की कीमतें तब बढ़ना शुरू हुई थी जब अमेरिका ने रूस के कच्चे तेल को खरीदने से मना कर दिया और पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया। अमेरिका और उसके सहयोगी यूरोपीय देश ने रूस के कच्चे तेल को खरीदने से इनकार कर दिया है, जिससे रूस को आर्थिक चोट पहुंची और रूस यूक्रेन पर हमला करना बंद कर दे। ऐसे में जानकारों का मानना है कि अमेरिका ने जो रूस के कच्चे तेल पर प्रतिबंध लगाया है, तो जाहिर है कि अमेरिका कहीं ना कहीं से कच्चे तेल का आपूर्ति बढ़ाएगा। जानकारों के अनुसार अमेरिका का अपना कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ाने पर जोर देता दे सकता है। अगर अमेरिका अपने यहाँ कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ाता है तो वहाँ पर guar gum का इस्तेमाल बढ़ेगा, जिसका सपोर्ट भारतीय ग्वार की कीमतों को मिलता दिखाई देगा और निर्यात में भी कुछ तेजी दर्ज की जा सकती है। जानकारों के अनुसार guar gum में फिर से बारह हज़ार पाँच सौ से तेरह हज़ार और guar seed में लंबी अवधि में आठ हज़ार तक के स्तर देखने को मिल सकते हैं। तो ये थी बात कि ग्वार की कीमतों में जो तेज़ी है वो और उछाल है वो देखा गया है और guar gum की कीमतों में ज़ोरदार उछाल से guar gum का जो इस्तेमाल है वो बढ़ेगा, जिसका सपोर्ट सीधा भारतीय ग्वार की कीमतों को मिलेगा। तो आज की खबर में बस इतना ही और बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Market Times TV के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।